Karan Johar पर अक्सर इल्ज़ाम लगता आया है कि film इंडस्ट्री में काम करने वाले आउटसाइडर्स का करियर तबाह करते हैं Karan Johar. अपने स्टार किड्स को बढ़ाने के चक्कर में और जिन लोगों से करण की दोस्ती है या जो लोग करण के फेवरेट है, उन्हें फेवर करने के चक्कर में Karan Johar कई आउटसाइडर्स का करियर बर्बाद कर चुके हैं। और अब Karan Johar की ऐसी ही घिनौनी हरकत को एक्सपोज किया है 90s के डायरेक्टर राजकुमार संतोषी ने। राजकुमार संतोषी ने 90s में तो बहुत सुपरहिट फिल्में दी, लेकिन हाँ, अभी इस नए दौर में भी राजकुमार संतोषी अपना काम करना चाहते थे। इसी दौरान उन्होंने रणदीप हुड्डा के साथ एक film बनाई, बैटल ऑफ सारागढ़ी। इस film के लिए रणदीप हुड्डा ने दो साल से दाढ़ी और बाल बढ़ाए। रणदीप हुड्डा ने अपनी फिजिक में भी बदलाव लाए। रणदीप हुड्डा ने दूसरे प्रोजेक्ट भी साइन नहीं किए क्योंकि इस film के लिए उन्हें बहुत ही डेडिकेटेड होना था। रणदीप हुड्डा राजकुमार संतोषी के साथ बैटल ऑफ सारागढ़ी शुरू भी कर चुके थे। film कहां-कहां शूट होनी है, क्या-क्या स्टार कास्ट है, ये सब फाइनल हो गया था और फर्स्ट शेड्यूल के 20 दिन बीत चुके थे। इसी बीच रणदीप हुड्डा और राजकुमार संतोषी को पता चलता है कि Karan Johar ने akshay kumar को लेकर केसरी अनाउंस कर दी। अब Karan Johar akshay kumar की क्या दोस्ती है ये हम सब जानते हैं, इनके कितने गहरे रिश्ते हैं ये भी हम सब जानते हैं। लेकिन जिस Karan Johar को इंडस्ट्री का सबसे बड़ा गॉसिप करने वाला आदमी कहा जाता है, क्या उस Karan Johar को पता नहीं था कि जिस मुद्दे पर वो film अनाउंस कर रहा है या film प्लान कर रहा है, वैसी film ऑलरेडी इंडस्ट्री में बन रही है और इस film के पोस्टर्स भी मार्केट में आ चुके हैं। राजकुमार संतोषी ने कहा कि मेरी 20 दिन की film शुरू हो चुकी थी और करण ने akshay के साथ ये film अनाउंस कर दी। इसके तुरंत बाद हमारे जो फाइनेंसर्स थे उन्होंने हाथ खींच लिया, वो पीछे हट गए और मेरी film बंद हो गई। दुख इस बात का नहीं है कि film बंद हो गई, दुख तो इस बात का है कि Karan Johar ने एक कॉल करके तक नहीं पूछा कि मैं ये film बना रहा हूँ, क्या आप भी ऐसी film बना रहे हैं, क्या मुझे ये film करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इस तरह की बात। यानी कि Karan Johar की इस हरकत ने रणदीप हुड्डा की पूरी मेहनत पर पानी फेर दिया और रणदीप हुड्डा जो एक शानदार कलाकार है, उनसे एक अहम प्रोजेक्ट इस तरीके से Karan Johar ने छीन लिया। इंडस्ट्री में अगर Karan Johar के साथ कोई ऐसा बर्ताव करता तो Karan Johar कोई मौका नहीं छोड़ते इस तरह की बात करने का। हर मीडिया Karan Johar के पास है, वो जगह-जगह जाकर इंटरव्यूज करते, लेकिन रणदीप हुड्डा ने इस बारे में एक शब्द तक नहीं कहा। वो अपने आप में बताता है कि हाँ, इस इंडस्ट्री में वो आउटसाइडर है, उनका कोई माई बाप नहीं है, लेकिन उन्हें पता है कि उनमें टैलेंट है, वो इनसिक्योर नहीं है किसी को भी लेकर।